तो आज के वीडियो में भिन के बारे में जो basic concept हैं वो बता हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ सीखते हैं कुछ करते हैं देखो भिन भिन अंगरी जीम बोलते हैं friction अब भिन क्या होती है उसके बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं किसी संख्या के निश्यत हिस् अब ये है तीन बटे चार इसका मतलब है तीन को चार बरावर भागों में बाटना तो ये तीन बटे चार बन गी अब ये है पांच बटे साथ तो इसका मतलब हुआ कि जो पांच है उसको साथ बरावर भागों में बाटना विन का मतलब हम समझते हैं कि उपर वाली संख्य संक्या को नीचे वाली संक्या के बरावर हिस्सों में बांटना है, यानि 5 को बरावर बरावर 7 बांट देना, अब देखो ये 2 बटे 3 इसका उपर वाली संक्या को अंस बोलते हैं, नीचे वाली संक्या को हर बोलते हैं, और अंगरेजी में ऐसे बोलते हैं numerator, अंस को क्या बोल बोलते हैं numerator और हर को बोलते हैं denominator और हर को क्या बोलते हैं denominator तो अब आगे बढ़ते हैं भिन्न की तरफ और देखो भिन्न दो प्रकार ही होती है एक तो साधान भिन्न और एक संयुक्त भिन्न साधान भिन्न ऐसी भिन्न होती है जैसे दो बटे तीन चार बटे पांच एक बटे 5, मतलब साधान भिन्न है, और संयुक्त भिन्न क्या है, कि जिसमें पूरांक दिया हो, उसे हम संयुक्त भिन्न बोलते हैं, जैसे ये लिखा है, 2 साई, 1 बटे, 3, ये संयुक्त भिन्न है, 4 साई, 1 बटे, 5, संयुक्त भिन्न है, 8 साई, 2 बटे, 3, संयुक्त भिन्न है, यानि देखो यह साधान बिन है, 7 बटे 2, और यह साधान बिन है, 14 बटे 3, अब इसे साधान बिन या मिसरत बिन, साधान बिन को भी मिसरत बिन भी बोलते हैं, मिसरत बिन, इन्हें बदलते कैसे हैं देखो, और बदलते कब हैं, इसकी दो कंडिशन है, बदलते कैसे हैं, और बदलत करते हैं कब बदलते हैं कब बदलना है और कब नहीं बदलना है देखो अगर अंस की संक्या है वो हर की संक्या से ज़्यादा हो अंस का मान है जो हर के मान से ज़्यादा हो तब हम साधान बिंद को संयुक्तिया मिर्सर बिंद में बदलते हैं तो यह क्या हम इसे बदल सकते हैं बदल सकते हैं क्योंकि अंस का मान हर से जादा है तो बदलने का तरीक़ा क्या है? हर से अंस में भाग देते हैं देखो, दो ठीए 6, एक बचा, कितनी बार भाग गया? 3 वार अब इसे बदलते कैसे, जितनी बार भाग जाता है उसे पूरांक बोलते हैं और इसे सही में लिखते हैं और जो सेस बचता है उसका वो अंस बन जाता है और जिसे भाग देते हैं वो हर बन जाता है यानि 7 बटे 2 को संयुक्त या मिस्र बिन्ने में लिख सकते हैं हम 3 सही 1 बटे 2 अब इसी प्रकार 14 बटे 3 ये साधान बिन्ने ह सकते हैं क्या हम इसे साधन भिन या संयक्त भिनने में बदल सकते हैं हाँ क्यों क्योंकि इसका अंस हर से जाता है अब बदल सकते हैं तो कैसे बदल सकते हैं हर का वाग अंस में देंगे देखो, चोदे और उसे पूरांक बोलते हैं, जो सेस आता है वो उसका अंस बनता है और जिसे भाग देते हैं वो उसका हर बन जाता है तो चोदे बटाइ थीन को हम लेख सकते हैं 4 सही एक बटाइ दो ये साधान भिन्न का मिस्रित रूप या संयुक्त भिन्न है अभी नोट में देखो वही मैंने पहले उपर बताई वही बात है केवल उनी भिन्न को संयुक्त भिन्न में बदला जा सकता है जिसका अंस हर से बड़ा हो क्या देखो क्या इसे हम सहयुक्त बिनने में बदल सकते हैं नहीं क्योंकि अंस का मान हर के मान से कम है अंस का मान हर के मान से कम है तो इसे नहीं बदल सकते आठ वट्टे तीन को बदल सकते हैं कैसे क्यों पहले तो क्यों क्योंकि आठ बड़ा है तीन से तो इसमें इसका भाग देंगे, आठ में, तीन से भाग देंगे, तो तीन दूनी, छे, दो बचे, जब ये बन गया, उडांक, और ये बन गया, अंस, और ये बन गया, हर, क्या इसे बतल सकते हैं, नहीं, क्यों, क्योंकि हर अंस का मान हर से काम है, अब देखो कुछ आगे बहुत योज़ बोलें अभी देखो क्या बोला रहा है संयुक्त भिन्ष को साधान बिन obs bearing बहुट छोडी ची 팀 दे लेकिन यह मैं आनी चाहिए यह हमें आनी चाहिए तो इसे कैसे बदलते हैं देखो यह सैmos problem है है क्योंकि इसमें यह पूरांख दिया है अगर किसी में पूरांक दिया है तो वो संयुक्त भिन्न या मिस्र भिन्न है अब इसे हमें बदलना है साधान भिन्न में कैसे बदलेंगे तो बदलने का नियम क्या है जो इसका जो पूरांक है उसका हम हर से गुणा करते है तो 7 का गुणा 3 में करेंगे तो कितना आएगा? 21 और अंसकोस में जोड़ देते हैं तो 7, 21 और 22 और हर जियों क्यत्यों ये बदल गया साधान भिन्द में अब इसे बदल के देखते हैं तो हर का गुणा पूरांक में और अंसकोस में जोड़ देंगे इस प्रकार से साधान भिन्द में बदला जाता है एक और एक्जमपल ने लेते हैं 309 और 11 तो कैसे बदलेंगे? इस पूरांक का गुणा हर में करो 11 ती 33 और 9 जोड़ दो कितना हो गए 33 और 9? 42 और 11 ये बने गई साधान भिन्द क्या बने गई? साधान भिन्द और ये किस से बनी? साईयुक्त भिन्द से किस से बनी है? साईयुक्त या मिस्रित भिन्द से तो इस प्रकार से आप स्रयुक्त या मिस्र भिन्न को साधान भिन्न बदल सकते हो, और साधान भिन्न को मिस्र भिन्न में बदल सकते हैं, अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देखो एक नोट देख लेते हैं, भिन्न को सदयव, साधान भिन्न में हल किया जाता है, अगर आए निन्यानवे सही, अठानवे बटे, निन्यानवे गुणा, निन्यानवे तो क्या होगा, अभी देखो कई बार बच्चे क्या करते हैं, गल्ती क्या करते हैं, वो देख लो, अगर ऐसे भिन दी है, और यह से सी में आया वो सवाल है, तो क्या करते हैं, इस से काट दिया, उसे साधान भिने में बदलेंगे, तो उसे बदलने का तरीका क्या है, कि इन दोनों का गुणा करेंगे, और इसे जोड़ देंगे, तो यह हो जाएगा 99, गुणा 99, पिलस 98, बटे 99, और यहां आएगा 99, अब यह 99 है, इसके बटे कुछ नहीं है, तो हम एक मान लेते हैं, तब हम समान अंस को समान हर से काट सकते हैं, अभी यहां क्या थी, यह संक्या हम इसे काट रहे थे, तो यह संक्या पूरांक में थी, पूरांक को हर से, इस संक्या को इस संक्या से काट देंगे, अब 99 का गुणा 99 में करेंगे, तो आएगा, 9,81 और 9,81 दूनिए 162 और 8,70 हांसिल सत्र है 9,80,78 प्लस 98 यह हो जाएगा 98,99 यह इसको अतर होगा लेकिन हम क्या कर रहे थे कि हमने यह से इसको काट दिया और 98,99 कर दिया वो अतर ऐसा नहीं करना है सबसे पहले भिन को अगर कोई मिसरत भिन है तो उसे पहले सादार भिन में बदलना है अब हम आगे बढ़ते हैं और भिन का जोड और गठाना के बारे में बात करते हैं जब हम भिन को जोडते या गठाते हैं तब हमारे सामने दो तरह की स्थिति बनती है पहली क्या है यद दिये गए भिन के हर समान हो आपस में यद दिये भिन है देखो इसके हर समान है साथ वट्टे तीन, ग्यारे वट्टे तीन, दस वट्टे तीन हर तीनों के समान है तब बहुत इजी होता है करना एक हर लिख लिए अब उपर वाली संख्या अगर धन में है तो जोड़ दो घटा देते हैं तो साथ और 11 हो गए 18 18 उटके 10 गए तो बचे आठ यह हो गया इसका उत्तर अब देखो यह इसे कैसे करेंगे तो इसे हल करने से पहले सबसे पहले यह मिस्रित बिनने है इसे साधन बिनने में हम अब देखो तीनों का हर एक देशा है साथ और 11 11 में ते चार के कितने बचे यह उत्तर हो गया यानि यह दोनों संख्या एक जैसी है तो यह कट भी जाएंगे तब भी ऐसे हो जाएगा क्या समझे अगर A बटे D, B बटे D, C बटे D कहने का मतलब अगर हर समान है और संख्या ना हो तब हम कैसे करते हैं तब करने का तरीका यह होता है कि जो हर होते हैं उसका लेते हैं लासा तो देखो लासा कैसे लेंगे अब हम यह चार और छे का लेना है वो मैं यहीं बता देता हूं लासा लेने वाला चैप्टर में मैं आगे पढ़ाऊंगा देखो लासा कैसे ल तो यहां इनका जो लास आया वो बारे लिख लेंगे यानि इसको पूरे बटे की लाइन के नीचे बारे लिख लेंगे अब करेंगे इस वाली संक्या का भाग इसमें देखे देखेंगे तो चार का भाग बारे में कितनी वार जा रहा है तीन वार और जो भाग जा रहा है उसी संक्या का इसमें गुणा करेंगे तीन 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 नो अब यहां प्लस वाला चिन्न है तो लिख लिया अब छे का भाग अगर आधार समान ना हो अगरहिए किया करते हैं उनका लासा लेते हैं अब हम आगे बढ़ते हैं इस बिनने की तरफ सबसे पहले हमें देखना है क्या सारी भिनने साधर भिनने हैं तो पहली भिनन चार से उठावर्ति कि यह हैं komma दीनल से आहीं है तो हम इन्हें सब więcej साथ आणबिन्न में बनेंगे तो टिन नूनी स्य म Bryce एक शूर्व चार भी धाल उर्व त meant you इंटर सब्सक्राइब शूटी संग्य कि इसमें दो बार जा रहा है इसमें जा नहीं रहा है एसमें यहां जब तक एक एक करते रहते हैं अब तीनों में इस थम् along करेंगे उसका लासा हो हीге तो खंका दो निचाती की आज अब पिर यहांसे शुरू होती है अब चार का भाग बारए में तीन वार जो तीन आया उसका उसकान कर ने तो हो गया 21, अब यहाँ यह दन का चिनने तो दन का लिख लिया, अब 3 का भाग 12 में, 4 बार 4 का गुणा 7 में करेंगे तो 28, अब रिड़ का चिनने तो रिड़ का लिख लिया, 6 का भाग 12 में, 2 बार 2 का गुणा करेंगे, 4 में, देखो, यह संक्या किसकी है, धन की, यह संक्या किसकी है, कैसे करें गुणा करना बहुत इजी है जैसे A बटे B गुणा C बटे D तो भिन के गुणा में हमेशा अंस अंस का गुणा कर देते हैं और हर का गुणा कर देते हैं तो A का गुणा C में करेंगे तो A C B का गुणा D में करेंगे तो B D अब जैसे मालो एक बट्टे तीन गुणा दो बट्टे चार इनका गुणा करना है तो दो एकन दो अंसंस का गुणा और हर अगर एसे तीन चार संख्या है एक बट्टे दो गुणा एक बट्टे तीन गुणा चार बट्टे पांच गुणा शात बट्टे आठ ऐसे है तब भ हो गया, मैं लेकिन हम यहाँ एक और सी देखते हैं सबसे पहले यह संखया से हर को काड़ सकते हैं एक ही इंस उपर एक एकन एक एक दूनी दो और दो सत्य चौद है अब नीचे क्या बन गया एक तीन ती पंजे पंदर है अभी यहां भी कार सकते हैं दो एकन दो और दो दूनी चार तो देखो उपर एक यह है एक यह है और साथ यह है एक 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 सत्य साथ अब नीचे क्या बन ग कर सकते हैं देखो भाग वाली किरिया क्या होती है भाग कैसे करते हैं भाग करने के लिए जैसे एक यह लिखा है ए बटे भी भाग सी बटे डी तो भाग करने के लिए अगर इस वाली संक्या का इसमें भाग देना है तो यहां चिन्नों का गुणा कर देते हैं और दूसरी वा अब देखो नोट इसमें भी है, रिडात्मक बिन्नों को संयुक्त बिन्न में नहीं बदला जा सकता है, जैसे ये लिख रहा है, माइनस सत्रे बटे पांच है, क्या इसे ऐसे लिख सकते हैं, नहीं, क्यों, क्योंकि इसका मतलब तो ये हो गया, कि ये माइनस तीन पूर्ण संक संक्या में नहीं बदल सकते, क्योंकि इसका मतलब ही ये है, कि ये वाली संक्या माइनस के सत्रे बटे पांच है, और इसका मतलब ये है गया, कि इसमें माइनस के तीन है, और प्लस के दो बटे पांच है, तो ये और ये कभी समान नहीं हो सकती है, इसलिए माइनस की संक्या क कभी पूल संक्या में नहीं बदल सकते। तो आपको वीडियो कैसा लगा? और आप आगे ही ऐसे basic concept के वीडियो देखना चाहते हैं, अपना math इंप्रूव करना चाहते हैं, आगे कुछ करना चाहते हैं, तो वीडियो को like करें, comment करें और मेरे channel को subscribe करें और बेल आइकन को दवाएं ताके आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें